मित्रो जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्मसिक्षा, धर्मसिक्षा में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं आजीर हूँ, आज का संपून रासी फल लेकर, यह संपून रासी फल सनीवाड, यानि कि 3 अपरेल 2021 का, अगर आज के पंचांग की बात करें, तो आज है विक्रम स संपद 2017, चैत्मा क्रिष्न पक्ष की सस्टी दिथी, सस्टी दिथी आज दिन के 10 बच कर 22 मेर्थ तक रहने वाला हैं, उसके बाद सफिर सत्मी दिथी अरंभ हो जाएगी, नशातर रहने बाद जेष्ठा, जेष्ठा नशातर आज सुभा के 8 बच कर 23 मेर्थ तक रहने वाल एक महुतों क वैया में जान सकते हैं, आज के संपून रासिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 रासियों का आज का रासिफल, साथ हम जानेंगे आज का सुब समय, असुब समय, दिसासूल, सुब खादे, रासी अनुसर क्या खादे पतात आपके लिए सुभ रहे और रासी अनुसर कौन सा अंक आपके लिए सुब रहने वाला हैं, तो वीडियो में हमारे साथ अंतक बने रहे हैं, और संपून रासिफल का लाव उठाईए, वीडियो गर आपको पसंद आए, जानकरी अच्छी लगे, तो इसे लाइक तो जोर करें, साथी कमेंट बाक्स में जय मतादी जयूर लिखें, मित्रों आज के बारा रासी का रासी फल आपको बताना रहां करूं, उससे पहले आए एक निज़र डालते हैं, आज के गरहों की स्थेती पर, क्योंकि गरहों की स्थेती में, पूरा का पूरा रासी फल छुपा हुआ रहता है, आज मंगलव और राहु, तुनों एक साथ विशासी में, चंदरमा के दू के साथ विश्चिक रासी में, गुरु सनी के साथ मकर रासी में, बुद्ध, सुक्र और सूरी, तुनों एक साथ मीन रासी में विराजित है, विश्चिक रासी में चंदरमा सुभा के आठ वचकर 22 मेर तके ही र आज आपको कई परकार के परिशानियों से मुक्ति मिल सकती है, कलात्मक कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी, आपके व्यक्तित में सकारत्मक बतलाओ आ सकता है, आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोर बिताएं, और उनकी मन इस्तिति को समझें, इससे आपको असी मन की स समझनी होगी, बच्चों को उनके केरियर के परती भी प्रेवीद करें, व्यापार उधन की बात के व्यापारियों के लिए आज कहीं अच्छा रहने वाला है, आपके आत्मिस्वास में विर्दी होगी, जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा, आज किसी जरुत व्यक्ति को धन का दान चरुर करें, नोकरी करने वाई जातकों के लिए आज कहीं सामाने रहने वाला है, नोकरी में परिवर्थन का मन भी आपका हो सकता है, कुछ जातकों को सक्टे वाई से लाब भी हो सकता है, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों का मन आचंचल दूर रखें अब आपको अपने केरियर के परती सजेत हो जाना चाहिए स्वास्त की बात के तो आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है मन असान्त भी रहेगा जो आतक पहले से बिमार हैं उन्हें अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए प्रेम समन्त की बात कें तो आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक करने से पहले सचाई को जानने की कोशिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार के जहार के सोच रहें तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज के लिए हड़ी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग केसर यारंग और आपके लिए आज का लखी नमर रहने वाला आठ बात केंगे वरिसरासी की विरिशासीम चंद्रमा आज छटे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपकी कारियों के दिखता रहेगी कारी छेत में परिवर्दन का मन भी आपका हो सकता है आज आप वानी की मधूरता से बहुत सारे कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पर अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत साही लोगों के आकरोज का सामना आपको करना पढ़ सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिन सकता है आपके परिवार की परतिष्ठा बढ़ेगी अगर कुछ नया काम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्य उपन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंताएं भी रह सकती है व्यापार और धन की बात कहीं अगर आपके पैसे बकाया है तो वहाँ से पैसे वसूली की पूरी समभावना बन सकती है पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चलिया आ रही है तो उसे खत्म करना अब आतिया आवस्यक हो गया है इससे आपको वड़ना आगे चलकर बहुत ज़्यादा हानी का सामना करना पर सकता है विद्यार्थी की बात करें तो आज आप कमन परहाई में लगेगा लेकिन सफलता प्राप्त करने के लिए आपको और भी ज़्यादा महत करने की जरुरत है स्वास्त की अगर बात करें तो जिन जातकों को जो रोकदर दिया गठिया से समधित समस्या है उन्हें आज थोरी परिशानी का सामना भी करना पर सकता है आज आपको तनावपून वटावरान में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है प्रेम समंध की बात के तो आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दे और उसे समझें इससे आपके प्रेम में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम में सोच समझ का अगे बढ़ें किसी तीसरे व्यक्ति के वज़े से आपके प्रेम समंधों में दरार उत्पन ना होने दे आज के लिए गेहूं से बनीवी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके बच्चों के साथ आपका समयाज अच्छा बितेगा कई मैनों में आज के लिए चुनोतियों से भरा रह सकता है आज अगर आपको जीवन में कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभवी लोग की सलास ही ले आपके मन में आज कोई नकरात्मक विचार आ सकते हैं जिससे आपका कारी प्रभावित हो सकता है आज आपके बोली गई बातों को आपके पर्तितंदियों दोरा तोर मोर कर पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलते हैं साब्धानी बढ़ते हैं किनी किनी जातकों के अपने पिता के साथ समन्द भिगर सकते हैं तो यहां आपको साब्धानी बढ़तनी चाहिए आज अगर घर से अपने बड़े का असिवाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीदेगा वियापार और धनकी बात environ तो वियापार के दिश्ój से आज के अअच्छा रहने वाल है जो आ तक वियापार करते हैं उन्हें वियापार में लाभ हो सकता है समान व्यापाड़ियों के बीच आपकी पर्तिष्ठा बढ़ेगी आवेशकता होने पर आपको आपके भाईबानों से आर्थिक मदद भी मिल सकती है नोकरी करने वाई जातकों के लिए आज के अच्छा रहने वाल है और फेसुने सहकरमी और सीनियर के बीच आपका समाल बढ़ेगा विद्यार्थी की बात के तो आज आपको लक्ष प्राप्ति के लिए ज़्यादा महत करना पर सकता है ज़्यादा महत करेंगे तो सफलता भी मिलेगी आपको स्वास्त की बात के तो स्वास्त के दिश्री से आज किने आपके लिए कुल्मला का अच्छा रहने वाल है किनी-किनी जात्कों को किसी प्रकार की चिंता रह सकती है प्रीम समन्द की बात के दुविवाहित जात्कों को आज जीवन साथी का सहीयोग पराप्त होगा जोह तक और विवाहित हैं उन्हें कोई नया पार्टनर भी आज मिल सकता है आज की निगर तामवे के बरतन में पानी पीते हैं तब के लिए आज का सुपरंग काला रंग और आज का लखी नमर रहने हुआ चार बात करें करकरासी की करकरासीम चंदुरमा आज आठवी इस्थान में विराजी थे जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जुनों का साथ मिलेगा खास करके बड़े भाईवानों से मातापिता से भी कुछ आर्थिक सही योग आपको मिल सकता है परिवार में सुक्सांती का माहल बना रहेगा जिसके फ्लसुप घर में सकरात मकता भी रहेगी लेकिन आज आपके लिए लड़ाई जग्रे के योग बन रहे हैं तो आपको सबसे अच्छे समन्द बना के रखने होंगे खास करके सगे समन्दियों से परोशियों से सपलतान के प्रापती होगी व्यापार और धन की बात के तो आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों सामना करना ही लेकिन इस चुनोति से खबर आहने भाल कि इज सामना डटकर गे आज किसी इसे पैसे उद्रार लेने से भी बचे आज कर लिए के पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जो आतक नोकरी कर रहे हैं उनके साहकर्मियों के साथ उनके समन्द बिगर सकते हैं आज आपके साहकर्मी आपके बड़े प्रतितनली सावित हो सकते हैं इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से लगा हुए हैं स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा लेकिन आपको अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए तले भुने और मसायदार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समंद की बात के तो जीवन साथी से हलकी नोगजों के बाद अच्छे सम आपके लिए आज का सुब्रंगी जारंग और आपके लिए आज का लखी नमर रहने वाला छे बात करेंगे सिंग रासी की सिंग रासीम चंद्रमा आज नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसूप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे डंग से रख पाएंग सरकारी कारियों से आपको लाव मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहीयोग भी प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांतिखा अनिफव करेंगे लेकिन कुछ जा तक किसी अग्यात भाईसायच परेशान रह सकते हैं व्यापार उध्यन की बात में चाहे व्यापार करते हो जॉब करते हो आपके अधिनस्त करमचारियों का सहीयोग आपको प्राप्त होगा किसी करीबी मित्र या सगे समन्धियों की मदद से आपके व्यापार में लाव हो सकता है आज आपके व्यापारिक पर्तिवन दी, आपको व्यापार में नुक्सान पहुँचाने की कोशिस कर सकते हैं, लेकिन व्यापार में आपकी स्थिती फिर भी अच्छी बनी रहेगी जिन जात्कों को मकानी या गारी की तलास है उनकी तलास पूरी हो सकती है जो आतक नोगरी कर रहे हैं उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है ओफिस में कोई नई जीमिदारी दी जा सकती है आपको आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं विद्यार्थि के लिए आज के अच्छा रहने वाला है जो आतक परट्योगता प्रइच्छा की त्यारी कर रहे हैं उन्हें आज सफलता मिल सकती है स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहेIFA मान शिक सांति का अनुभव करेंगे प्रेम समन्द की बात करें तो प्रेम समंदों को सुधिर बनाने के लिए आज अपने जिवन साथी के साथ समय बिताएं आपने आपको उंचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिसतो भूल कर भी ना करें इससे वाद व्यवाद की जिन और विवाही जात्मों को साथी की तलास है, उनकी खोजाज पूरी हो सकती है, आज की दूद से बनीवी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग भगवारंग और आपके लिए आज का लखी नमबर रहने वाज़ा तीन, बात करे दूदियों को परास्त करने में आपको सफलता मिलेगी, अपने घर के काड़ियों में आज आप वैस्त रहे सकते हैं, भगवान के पार्ति आपकी आस्था बढ़ेगी, लेकिन संतान के तरफ से थोरी चिंत आपको रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें, आज घर मे आपको व्यापार में मिलेगा, जो आतक नोकरी कर रहे हैं, उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनोती मिल सकती है, आज आपके खर्च भी ज़्यादा हो सकते हैं, तो फिजोल खर्चों पर नियंतरन जरूर रखें, विद्यार्थी की बात के तो आज आपके मित्र आपका ध् परिशान कर सकता है, तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतियुत्तम रहेगा, प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है, जीवन साथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे, साथी आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आप से कितना प्यार करता है, आज के लिए उरत की डाल खाएंगे, तापके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग ब्राउन कलर और आपके लिए आज का लखी नमर एक रहने वाला है, बात केंगे तुलारा सिकी, तुलारा सिम चंदरमा आज 11 अस्थान में भी राजित है, जिसके फ्रसुप जो महनत आपने बीते दिनों में किया है, उसका फल आपको अब मिलेगा, जिसके कान आपके आत्मी स्वास में विर्दी भी होगी, आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए प्यरित भी रहेंगे, और इस नए कारी में आपको सफलता भी म बिःभला सकती है, वियापार और धन की बात के तो आज आप अपने बात करने की खंता और काम करने की खंता से विर्दी कर पाएंगे, आपकी आएम में भी भ्रूत्री होगी जोहां तक नुकरी कर रहें, उनके सिनियर अधिकारी उनसे प्रसंट रहेंगे, आज किसी को कर् कोई इस्थिति का अनफब करेंगे तो ऐसी इस्थिति का लाब जो उठावें ज्यादा ज्यादा अपने पढ़ाई परी ध्यान दें स्वास्त की बात के तो आज अपने खानपान का ध्यान रखें पेट समंदी किसी दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है प्रहीम समंद की बात के छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी साज उला सकते हैं एक दुशे से वाद व्याद किस्तिती उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिस्ते मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी प्रेमी का के साथ आप समय विता पाएंगे इस से आपके प्रेमी समंद भी अच्छे बने रहेंगे आज के लिए चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग, फिरोजी रंग और आपके लिए आज का लखी नुमर रहने वला है साथ बात केंगे रिविश्ची क्रासी की विश्ची करसीम चंदरमा आज पा रहा हुए अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप अगर आप किराय के मकान में रहते हैं तो अपने मकान माली के साथ आपके समद भी गड़ सकते हैं तो यहाँ पे आपको सब्धानी बरतनी चाहिए आज आपको संथान के तरफ से खूसी हो सकती है परिवार में साकारत्वा कु अतावरन इसकन बना रहेगा किसी पुरानी समस्या का अंत्वी हो सकता है आपके आतरविस्वास में कमी भी आ सकती है साथ ही अपने वानी पे नियंतन लखे क्योंकि आज आपके लड़ाई जगरे के योग भी बन रहे हैं ओफिस में आपके सिनियर आपको किसी काम को लेका उकसा सकते हैं धरी से काम ले यह एक सोची समझी साजीज भी हो सकती है व्यापार और धन की बात करें आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है अगर आप किसी के साथ पार्टनर्सीप पर व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर अपने व्यापार को लाब में ले जा सकते हैं अपने पढ़ाई पर ध्यान दे, सिख्छा के छेत में विद्यार्थियों को आज दिक्कत का सामना करना पढ़ सकता है, स्वास्त की बात के आज आपका मन असांत रहेगा, मेडिटेशन करना आपके लिए लाब दैक्सित हो सकता है, जो आतक हाय बलड पेसर, डियाबटीज य आज के लिए दूट से बनी वी चिये खाएंगे, तो आपके लिए शुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग, कला रंग और आपके लिए आज का लखी नमर क्यारा रहने वाला है, बात के धनुवासी की, धनुवासीम चंदरबा आज पर्थाम अस्थान में विराज करना पर सकता है, अगर आप पूरे परिवार के साथ कोई धार्मिक कारी करेंगे, तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, आज आपको कोई सहकर्मियों से सहयोग पराप्त हो सकता है, लेकिन ध्यान रहे, वह आपके काम का केडिट भी लेने का प्रियास कर सकते हैं, आज किसी करना पर सकता है, तो उसके लिए पहले सही सचित रहे, अगर कहीं निवेस करने कमन बना रहे हैं, तो एक बार अनभवी लोगों की सला जोड़ ले, कज लेने चाज बलकुल बचें, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थी कमन पराही में लगेगा, आप जिस लक्ष की प सब्सक्राइब करेंगे, आपके जीवन साथी के साथ, आपकी नोगजोंग हो सकती है, बाद में सब कोई ठीक भी हो जाएगा, और वहाही जातक प्रेम समय में कोई भी निया रिस्ता बनाने से पहले, आज सामने वाले को जरूर बढखें, आज आपके प्रेम समय में किसी के चिंता रह सकती है, आज के लिए केला खाएंगे, तब के लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग, बेगनी रंग और आपके लिए आज का लखी नमर रहने वाले साथ, बात का हैं मकर रासिकी, मकर रासिम चंद्रमा आप दूसरे स्था में विराजित है, जिसके फ्रसुप आज आपका मन आत्मी स्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नकारात्मा पिचार भी आ सकते हैं, छोटी मोटी परेशानियां आएंगी लेकिन उन परेशानियां पर विजय प्राप्त करने की कोशिस करें, कुछ नए विजय आपके लिए फाइदे मन कर सकते हैं, व्यापार उधन की बात के तो आज आपको व्यापार में लाभ होगा, व्यापार में जो भी आपके प्रतिदन दिया, आज उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं, जो आदक नोगरी कर रहे हैं, उनके लिए आज कर अच्छा रैने वाले आपके सीनियर या बॉस आपके काम से प्रवावित हो सकते हैं, लेकिन आपको सला दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पर भी ना करें, इससे आप नेगेटिव में भी जा सकते हैं, विद्यार्थी की बात के तो प्रतिक्तवा परिछा की त्यारी करने वाले विद्यार्थी, अपने दिड़ इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं, तो अपने पराही पर ध्यान दें, स्वास्त की बात के तो आज आपको मौसमी ब्यारी को लेकर सतरता रखने चाहिए, आपके सार्रिक और मांसिक ब्यारी की ज़र आज आपका दूख हो सकता है, वियायाम करें, ख हरी सब्यां खाएंगे, तो आपके लिए आज का सुब्रंग का लाना और आपके लिए आज का लखी नमबर रहने वाला तीन, बात कहें कुमरासी की, कुमरासीम चंद्रमा आज तीसे स्थाने जिराजित है, जिसके फ्रसुप आज आपको आपके छोटे भाई बाही बनों क सहयोग प्राप्त होगा, आज किसी जोड़तन व्रक्ति की मदद जरूर करें, इससे आपको भी जीवन में फायदा होगा, आपके पिता या उच्यद्गारी का सहयोग आपको प्राप्त होगा, समाजी कारियों में आपकी रुची बनी रहेगी, मन में देने विचार स्वाधिस्ट भोजन का आनद उठा पाएंगे, परिवार के साथ किसी धार्मिक यातरा पे जाने के धार्मिक कारी करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं, आज किसी गिलत फ्हामी के कारण आपके और आपके प्रिये जनों के बीच लाराई जगरे हो सकते हैं, तो यह आपके जातक नौकरी करते हैं, उनको ओफिस में ऐसे लोगों से साब्धान आना चाहिए, जो उनके दोस्तों हैं, लेकिन उनकी चबी विगारने के कोशिज भी करते रहते हैं, विद्यार्थि की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के मिलालदा रहने वाला है, पर आज आप जीवन साथी के साथ समय बिता पाएंगे, इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा, आज के लिए चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग रहने वाला है, ब्राउन क साथ आपके समय अच्छे बना के रखने का प्रयास आपको करना चाहिए, उन से लराई जागे की संभावना बन रही है, सांती से गर काम लेंगे तो आपके बहुत सारी काम भ्याज बन सकते हैं, अपने लगन और आत्मिस्वास से आप अपने कारियों को बहते धंग से कर प अपने काम पर फोकस रहें, इससे आपको फायदा होगा, नोकरी करने वाए जात्कों के अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेद बढ़ सकते हैं, तो यहाँ पर आपको सभाने निची तर पर बढ़नी चाहिए, अपने फिजूल खर्चों पर आपको नियंतर रखना आज आपका ब्लड प्रेसर नॉर्मल रहेगा, वयायाम करें, योग करें, इससे आपको स्वास्त में फायदा होगा, प्रेम समन्द की बात के तो आज आपके जीवन साथ ही के साथ किसी दुसरे के वज़ए से मतभेद उत्पन हो सकते हैं, तो कुछ भी ऐसा सूचने से पह दिन के छे बचकर, नो मेर्स लेकर, साथ बचकर, साथ बचकर, एस समय मेर तक, इस समय में कोई भी निया कारी आड़म करेंगे, उसमें आपको सफलता पराप्त होगी, आज का असुप समयानी की राहु काल रहने वाला है, दिन के नव बचकर 17 मेर दस बचकर 51 मेर तक, इस स पूरुदेशा में किसी भी खास प्रियोयन से यातार ना करें, यहां पे आपको नुकसान आकरें, मेथी खाकर यातार आराम करेंगे तो आपके कारीदेश बनेंगे. तो मितों यहां पर मैंने आपको आज का संपून रासी फल बता है कल के संपून रासी फल के वीडियो के लिए धर्मसिक्चा के साथ देखते रहे हैं धर्मसिक्चा जे मता दी